बरेली में महिला स्पताल में 18 प्लस और 44 प्लस की वैक्सीन को लेकर मारा मारी हुई और वैक्सीन लगवाने आई भीड सोशल डिस्टेंसिंग की दजीया उडाते हुए दक्का मुखी करती रही जनकपुरी से आय अंकूर अरोरा ने बताया कि उनका स्लोट 11 बजे का था लेकिन 12 बजे तक उनको वैक्सीन नहीं लगी CMS को पॉन लगाया कोई सुनने वाला नहीं नई बस्ती के रामकुमार अक्रवाल ने बताया कि उनका स्लोट 11 बजे का था, रेक्सी लगवाने का लेकिन कोई सुन नहीं रहा, यहां पर इतनी अब्यवस्ता आया कि मारा मारी हो रही है, काफी देर के बाद इसकी सामान ने हुई और लोगों को टीका लगा, बार्ट बॉ अच्छे लिए में हम लोग वेरिफाई करकर के 15 लोग उपर ले रहे हैं, और बाकी हमने थोड़े लोग नीचे भी बठा रहे हैं, लेकिन वो लोग कहना नहीं मान रहे हैं, तो कल मैं पहले से ही कांस्टबस बुला लूंगी 2-3 और वो लोग भीड को कंट्रोल करेंगे औ बारी-बारी से उपर भीजे ले, अन लोगों को, और हम लोग कहले हमें मवाइल में देखना है कि उनकी डेटा या नहीं, 18 to 45 में तो pre-registration है, तो उसको हम पहले उनको वरिफाय करते हैं, लेकिन लोग टाइम नहीं दे रहे हैं, और यहां दो बूत लगे हुए, और कल मैं लोगों को खुदी समझना चाहिए कि हमें डिस्टेंसिंग का कालन करना है, अकल मैं दो कॉंसे में लगवा के पूरी लाइन लगवाओंगी, और लाइन, 15-20 लोग एक बार में अंदर बेजिए लिए, उनका वेक्सिनेशन तेजी से करके, और सिर्फ कलसास करवाएंगे इ जी मेरा नाम अंकुर अरोरा है, मैं यहीं जनकपूरी बरेली में, मैं वैक्सीन के लिए आया था, मेरा 11 से 12 बजे का स्लोट था, मैं 11 बजे से यहां खड़ा हूँ, यहां इतनी अवेवस्था है कि इसका कोई हिसाब नहीं है, मैं CMO साहिबा को छे बार फोन कर चुका उसके बाद मेरा फोन डिसीव नहीं हुआ, मैं उन्हें वाट्सअप भी कर चुका हूँ, यहां की फोटो खेच के, लेकिन कोई जवाब नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है, सब भगवान भरोता हूँ मेर नाम कमल दत है, मैं संजय नगर बरेली से आया हूँ, साले हाट बुजे का सुबह का है हो, 27 नंबर नमबर दे रखा भी तह कोई नंबर नहीं है, एक बजना ज़ी नहीं स्पाले आ गया थो, मैं अब मैसिज पूरा कूपन दे रखा है, मैर पार अनलाइन बुक है, अभ देखती रहिए, डीवी भारती समचार, नजर हर खबर पर